हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Gds salary के बारे में। BPM और ABPM की सैलरी को बताने वाला हूं कि वो कितना पाते हैं, कितना नहीं आता है, इसका सैलरी क्या होता है। ओके, तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है ताकि आप लोगों को एकदम अच्छी तरीके से समझ आ जाए। और हाँ, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिमाइंडर है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम ब्लॉग वगैरह डालते रहते हैं और GDS से रिलेटेड जितनी सारी वीडियो रहती हैं सब मैं आपको बताता रहूँगा। और जैसा कि मैं आपको बता दूं, मैं भी हूं एक असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर यानी कि ABPM, ठीक है। और मेरा जो सैलरी है वो आ चुका है। मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ कि जब आप ज्वाइनिंग करते हो तो उसके कितने महीने बाद आपकी सैलरी आएगी। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं कि मेरा जो सैलरी है वो जुलाई का आ चुका है ABPM का, ठीक है। और BPM का भी मैं आपको बता दूंगा कितना बढ़ा हुआ है, कितना नहीं बढ़ा हुआ है। तो देख सकते हैं ये डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का जो पे स्लिप है मैंने निकलवा लिया है। अब आप पे स्लिप कैसे निकलवाओगे ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ओके गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं BPM सैलरी के बारे में, उसके बाद ABPM का जो स्लिप है मेरे पास वो मैं आपको दिखाऊंगा साइड में, ठीक है। तो BPM का फुल फॉर्म जो होता है वो है ब्रांच पोस्ट मास्टर, ओके। और इसका जो बेसिक सैलरी आपको पता है बारह हजार होता है और ABPM का दस हजार होता है, ये सबको पता है, ठीक है। और इसमें जो डीए है वो छियालीस परसेंट यानी कि पचपन सौ बीस कुछ और जोड़ देते हैं। और इसमें ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस मिलता है जो कि ढाई सौ रुपये मिलते हैं। और टोटल इसमें सत्रह हजार सात सौ इसको जोड़ने के बाद बनता है, ठीक है। सत्रह हजार प्लस बन जाता है आपका सैलरी। और इसमें पीएलआई वगैरह रहता है जो कि आपका कटता रहता है जितने का आप कराए हो, आपके एज के हिसाब से होता है, ठीक है, जितना कटता है। ओके, अब बात करते हैं ABPM के बारे में। हम सीधा उठा लेते हैं स्लिप को और आप साइड में देख सकते हो, स्लिप में ही हम देखेंगे। इसमें देखिए मेरा नाम लिखा है आकाश कुमार और नीचे आपका एम्प्लॉय आईडी लिखा रहेगा। और पैन कार्ड के बिना आपकी सैलरी नहीं आएगी तो पैन कार्ड जरूर रहता है और आपके बीओ का नाम लिखा रहता है। देख सकते हैं pay slip for the month of July 2023। Okay, तो यहाँ पर टी आर अलाउंस, ठीक है, बेसिक सैलरी जो होती है वो दस हजार है ABPM का और डीए जो है वो बयालीस सौ है, ठीक है। अभी बयालीस सौ है जुलाई का भी चेंज नहीं हुआ है, हो सके अगले साल जो डीए अभी बढ़ चुका है वो अगले साल से जुड़ जाए। और यूट्यूब पे जितनी सारी वीडियो जाती है ना भाई, वो पहले से ही बताना शुरू कर देते हैं, लेकिन अभी सैलरी में ज्वाइन नहीं हुआ है, ठीक है, जो भी बढ़ा हुआ है। और साइकिल अलाउंस इसमें एक सौ अस्सी रुपये मिलता है और फिक्स्ड स्टेशनरी चार्ज जो है वो पच्चीस रुपये मिलता है। और उसके बाद यहाँ पर टोटल देखिए इक्कीस हजार तीन सौ उनहत्तर लिखा हुआ है और उसके बाद फिर से नीचे लिखा है पैंतीस हजार सात सौ चौहत्तर। अब मैं आपको बता दूं कि यार इतना ज़्यादा सैलरी कैसे आया मेरा पैंतीस हजार सात सौ चौहत्तर। और इसमें ईडी जी I S पचास रुपये करता है सैलरी से, ठीक है। बाद में जो इकट्ठा होता है आपका जब रिटायर होगा तब वो पूरा पैसा आपको मिल जाता है उसी का, ठीक है। और देखो टोटल पैंतीस हजार सात सौ चौहत्तर रुपये मुझे कैसे मिले, तो मैं आपको बता दूं कि देखो यार मैं ना तीन महीने से ज्वाइन किया था, तो ये ढाई महीने का पैसा जो है आधा, ठीक है, आधा यानी कि सत्रह मई से मैं ज्वाइन किया था, मई जून जुलाई, यानी कि आधा मई वो हो गया और ढाई महीने का टोटल पेमेंट आया पैंतीस हजार सात सौ चौहत्तर और इक्कीस हजार तीन सौ उनहत्तर में से हम लोग घटाएंगे तो वही कुछ निकलेगा चौदह हजार सात सौ कुछ ऐसे बनेगा, ठीक है, आप लोग कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं सीधे सीधे तो पेमेंट ज़्यादातर होती है चौदह हजार चार सौ या सात सौ अस्सी रुपये BPM का बनता है, ठीक है। और अब बताता हूँ कि आपकी पेमेंट कैसे आती है। जब आप ज्वाइनिंग करोगे ना, उसके बाद आपसे एक डॉक्यूमेंट ले लेते हैं ऑफिस में, जो अकाउंटेंट होते हैं वही, ठीक है। तो वो क्या करेंगे, आपका डॉक्यूमेंट ले लेंगे या आप खुद ही दे दो, ठीक है, अगर वो नहीं मांगते हैं कि सर मुझे एम्प्लॉय आईडी अपना बनवाना है, इसके लिए डॉक्यूमेंट ले लीजिए। तो पैन कार्ड, आधार कार्ड और आपका सब पे सिग्नेचर रहना चाहिए, ठीक है, और आपका चार रिपोर्ट भी रहना चाहिए, साथ ही में आपका बैंक अकाउंट दोनों रहना चाहिए, आईपीबी वाला और एसबी वाला होना चाहिए, ठीक है, जो सेविंग बैंक वाला अकाउंट होता है, और दोनों इंडिया पोस्ट पेमेंट वाला बैंक ही रहना चाहिए, इंडिया पोस्ट का ही, ठीक है। ये सारी चीज़ आपको देना है, पैन कार्ड, आधार कार्ड और दो तीन फोटो दे देना है, सारा कुछ दे के और सिग्नेचर कर देना है हर एक फोटो कॉपी पर। उसके बाद जो आपका एम्प्लॉय आईडी है वो एक दो महीने में बन जाएगा, वो लखनऊ में जाके बनता है। अगर टाइम लगता है तो आप लोग इंतजार करो, जब तक आपका एम्प्लॉय आईडी नहीं बनेगा तब तक आपका पैसा नहीं आएगा आपके खाते में, ठीक है। और देखो काफ़ी लोग कहते हैं कि कैसे पता चलेगा कि जो हमारा पैसा है वो पूरा इकट्ठा आएगा कि जिस महीने आईडी बनेगा उसी मंथ का पे पूरा उसी मंथ का पेमेंट आएगा। तो मैं आपको बता दूं, आप जब से ज्वाइन किए हो ना तब से आपका अगर बीच में एक भी रुपया नहीं आया है, मतलब कि बीच में आईडी नहीं बना हुआ है, तो टेंशन ना लीजिए, आप जब से ज्वाइन किए हो तब से आपका पूरा पैसा जुड़ रहा है, ठीक है। आपका पैसा इकट्ठा बनेगा, चाहे एम्प्लॉय आईडी चार महीने में बने चाहे तीन महीने, अगर तीन महीने में बन रहा है तो तीन महीने का पूरा पैसा इकट्ठा आएगा, ठीक है। तो हमारा आईडी बना था ढाई महीने के अंदर, तब जाके ढाई महीने का पूरा पैसा आ गया। और अब पे स्लिप कैसे निकलवाते हैं, तो आपको हेड ऑफिस जाना पड़ेगा। हेड ऑफिस में जाने के बाद वहां पर एक अकाउंटेंट बैठते हैं, उनका नंबर आपको खुद ही मिल जाएगा, पूछ लोगे। उसके बाद उसको आप अपना एम्प्लॉय आईडी बता दीजिए, अगर एम्प्लॉय आईडी नहीं पता तो उन्हीं से बोल दीजिए, वो आपको एम्प्लॉय आईडी दे देंगे और आपका पे स्लिप भी निकाल के दे देंगे। ओके, अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और अगर आप gds कर्मचारी हो तो मेरी एक हेल्प कर दीजिए कि अगर आप लखनऊ से हो तो भाई आप मेरे से कांटेक्ट करो, मेरे इंस्टाग्राम में जाओ, ठीक है, ये है, और मुझे कमेंट कर दीजिए कि अगर आप gds में हो, ठीक है, क्योंकि भाई ट्रांसफर लेना है तो बताना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। अगर आप ऑलरेडी gds कर्मचारी हो तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, ट्रांसफर वगैरह के रिलेटेड क्वेरी है हो तो बात कर सकते हैं। सो आज बस इतना ही, थैंक यू.